बहुत यादा शांदार लोकेशन पर है और बहुत यादा हैट पर इसकी स्थिति को बनाया गया है अंग्रेजों के जमाने का ये होटल है और तब से लेकर अब तक ये केवल और केवल गोर्मेंट करमचारियों के लिए ही रिजर्व है अब हम आपको अपने रूम में लेकर चलेंगे ये पहली वाले बिल्डिंग है जो की रिसेप्शन से दिखाई देती है इसी में हमें रूम मिला है रूम हमें सेकंड फ्लोर पर मिला है इसलिए हम सीडी के माध्यम से सेकंड फ्लोर तक जाएंगे ये सीडी आप देख सकते हैं लकड़ी की बनी हुई सीडियां है और इंटिरियर सच में बहुत यादा शांदार है अट्रक्टिव है और सेफटी का भी विशेश तोर पर ध्यान रखा गया है सीडियां अच्छे से वेल मेंटेन है फर एकस्टिंग यूसर भी यहाँ पर लगाये गए हैं साथ इसाथ आपको यहां पर एक ताला भी मिल जाता है जिसको आप लगा कर अपना घूमने फिरने जा सकते हैं साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अच्छे से पॉलिश करके दर्वाजों को इस्टेर्स को और पूरे के पूरे एरिय को मेंटिन करके रखा गया है जो की हमें फिल कराता है कि हम सच में बहुत यादा उम्दा और शांदार लोकेशन पर आए हैं दोस्तो रूम टिक ओवर करने के बाद मैंने इसमें ताला नहीं लगाया था केवल कुंडी लगा दी थी क्योंकि यहाँ कोई रिस्क वाली बात नहीं है सारे के सारे सरकारी आदमी ही यहां आ सकते हैं इसलिए डरना किस बात का अब हम आपको अपने रूम में लेकर चलेंगा आप देख सकते हैं कितना शांदार तरीके से हमारा रूम है कितना बड़ा टीवी इसमें चल रहा है साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें चार टावल भी मिले हैं और आप डबल बैट के साथ सोफा भी देख सकते हैं हाथ सेखने के लिए भी यहाँ पर अरेजमेंट बनाये गए है हीटर भी यहाँ पर हमें दिया गया है साथ में आप अन्य बैड रूम देख सकते हैं जहां पर हमें एक दूसरा डबल बैड देखने को मिल जाता है बैड शिट अभी धोने के लिए गई है और जब वो बदल जाएगी तो आप देखेंगे और इंप्रेस हो जाएगे साथ ही यहाँ पर भी आप हीटर लगा हुआ देख सकते हैं तो बहुत ही यादा अच्छे तरीके से यहाँ पर रूम्स को बनाया गया है बालकनी भी इसमें दी गई है लेकिन बालकनी में आप डिरेक्टली जाग नहीं सकते हैं कि अवर खिड़की के मांदियम से ही जाग सकते हैं साथ ही टोलेट बातरूम भी काफ़े साफसुत रही है और रूम में हमें टंकी के साथ-साथ एक गीजर भी देखने को मिल जाता है तो इस होटल में भूती यादा अच्छे से हर एक चीज को मैनेज करके रखा गया है जैसा हम सोचते हैं सरकारी चीजे मिंटेर नहीं होती तो यहाँ आप देख सकते हैं कितना हाई स्टेंडर इस होटल का हमें देखने को मिलता है जो कि हमें बताता है कि government employees को एक से बढ़कर एक बहतरी सुविधा भी देखने को मिलती है इस तरह का रूम आप देखने के लिए मिलता है आप देख सकते हैं कितना शानदार यह रूम है और एक एक चीज को बहुत है बहतरी तरीके से सजाया गया है बनाया गया है उम्बित करता हूं दोस्तों मेरा यह वीडिया आपको अच्छा लगा होगा और आप अच्छे समझ पाया में किस तरह की सुविधा में देखने के लिए मिलती है